साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। reasoning से एक और उपयोगी क्लास टॉपिक रहेगा आकृति की पूर्ति करना। यानी आप प्रश्न में देखिए, यहाँ आप लोग को क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, तो आप लोग ये बताएंगे कि इन चार ऑप्शंस में से किस ऑप्शन का यूज़ करें ताकि ये आकृति पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए। इसमें आप लोग देखेंगे किसी समान गुण धर्म के आधार पर यहाँ ऊपर के पार्ट और नीचे के पार्ट में, ठीक ना, या फिर इस वाले पार्ट और इस वाले पार्ट में, या फिर इस वाले पार्ट और इस वाले पार्ट में, यानी किसी ना किसी प्रकार से कोई ना कोई समानता जरूर होगी। तो एक प्रैक्टिस सेट है आपके लिए, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कवर हो जाएगा आज की वीडियो के जरिए ही। देखिए सबसे पहले सवाल को देखिए, ध्यान से देखना, मैं इसे थोड़ा सा स्क्रॉल करके बड़ा कर देता हूँ। अब देखिए ध्यान से, यहाँ एक प्रश्न आकृति दिखाई गई है आपको, ये वाली प्रश्न आकृति है इस वाले घेरे में, और ये चार उत्तर आकृति हैं जो यहाँ दी गई हैं, ये एक दो तीन चार यानी ए बी सी डी करके। आप लोग देखिए यहाँ बताइए प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आ सकता है दोस्त, है ना। सिंपली आप देखेंगे कि ऊपर एक ट्रायंगल को बीच में से डिवाइड किया गया है, लेकिन यहाँ ट्रायंगल को बीच में से दो रेखाओं के साथ और डिवाइड किया गया है, है ना, दो रेखाओं के साथ। यहाँ देखिएगा वहाँ जो किया गया है वो ऊपर से रेखा लाई गई है, लेकिन यहाँ दो रेखाएं नीचे से लाई गई हैं। तो देखिए इसका दूसरा रूप इधर साइड बना हुआ है, तो इसी का दूसरा रूप आप इधर साइड बनाएंगे, और जब इस इधर साइड बनाने जाएंगे तो आप लोग इस टाइप से कंप्लीट करेंगे उसको, जैसा मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये बिल्कुल अब रूप कंप्लीट हो गया, जैसा ये वैसा ही ये, जैसा ये है वैसा ये हो जाएगा। तो वही कौन सा आंसर हो जाएगा बिल्कुल इसके लिए राइट, आप लोग मिलाइए किस विकल्प में बिल्कुल सही आंसर दे रखा है। आप कहेंगे सर इसका जो आंसर दे रखा है ना विकल्प डी में बिल्कुल राइट दे रखा है, तो पहले नंबर के लिए डी विकल्प बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बाद बाकी किसी ऑप्शन में कोई विकल्प ठीक नहीं है। सवाल नंबर दो को कवर करिए भाई। सवाल नंबर दो में बताइए कि क्या यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे आ सकता है, बताइए क्या आ सकता है दोस्त। कंप्लीट करिए, कैसे कंप्लीट करेंगे? पहले इस रेखा को इस रेखा से मिला दिया, ये हो गया, और फिर इसके बाद में ये धारी यहाँ से चल के आई है तो जाहिर सी बात है पार भी जाएगी, ये पार गई, बिल्कुल ठीक है। तो ऐसा काम किस विकल्प में किया गया है? आप कहेंगे सर जो ऐसा काम किया गया है ना वो विकल्प सी के अलावा किसी और में नहीं किया गया, क्योंकि इसमें ऊपर की तरफ रेखा को काटा गया है, जबकि हमें तो यहाँ से शुरुआत करके काटना है दोस्त, ठीक है ना। ध्यान देना, सी विकल्प बिल्कुल ठीक है।
सवाल नंबर तीन को कवर करिए दोस्त। सवाल नंबर तीन में आप देखिए, यहाँ ट्रायंगल है, यहाँ ट्रायंगल है, बीच में से एक रेखा आ रही है ये वाली, तो रेखा तो सब में आएगी ही आएगी। इसके साथ अब इसे आप पूरा करते जाइए, ये यहाँ पूरा हो जाएगा एक, ये वाला यहाँ हो गया पूरा, ये वाला नीचे हो जाएगा। यानी आपने जो रेखाएँ खींची हैं मात्र ये रेखाएँ खींची हैं, बस रेखा खींच के ही इसे हम पूरा करेंगे। ए विकल्प में देखना जरा, ये यहाँ पे खींची ये, तो इसका आप कहेंगे सर ए विकल्प में ऐसा बना हुआ है जैसा आपने लाइन को पूरा किया था। तो केवल पूरा करना है आपको उस पॉइंट पे रख के। अब आता है सवाल नंबर चार। मुझे यही बताना था कि आप इस प्रकार का प्रयोग करके, है ना, इस प्रकार का प्रयोग करके आप कंप्लीट कर सकते हैं इन आकृतियों को। देखिए सबसे पहले आपको ये वाली आकृति इससे मिला देनी है, ये वाला इससे पॉइंट मिला देना है, ये मिला दिया। अब जिस प्रकार से ये इसमें गया, ये इसमें गया, ये इसमें गया, तो जाहिर सी बात है ये भी इसी में जाके मिल जाएगा ऊपर। बीच में एक वृत्त कटा हुआ आ जाएगा। देखो ये वृत्त कटा हुआ आ गया बीच में, तो आप कहेंगे सर किस विकल्प में ऐसा काम हुआ है? इसमें वृत्त को टेढ़ा किया गया है, इसमें वृत्त को टेढ़ा किया गया है, इसमें, क्योंकि वो तो बिल्कुल इस शेप में बनाया गया ना इस वाली में। अब इस वाला जो कंडीशन को दर्शाया गया तो वो तो ए विकल्प में ही दर्शाया गया है, तो आप कहेंगे सर इसका आंसर ए विकल्प बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़िए सवाल नंबर पाँच की तरफ दोस्त। सवाल नंबर पाँच करिए कंप्लीट सवाल नंबर पाँच में और बताइए इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन मिलेगा। ग्रुप डी ने पूछा था 2018 में। देखिए सबसे पहले आप लोग इस वाले पॉइंट को कवर करिए, ये वाला जो पॉइंट है इसे आप इससे मिला दो, फिर मिलाने के बाद में ये वाली कंडीशन इधर दर्शा दो, सेम कंडीशन इधर और इसकी ही प्रतिच्छाया इधर। ये वाला पॉइंट आप कहेंगे सर किस विकल्प में बन रहा है, बनाइए और फिर उसके बाद में आप इस विकल्प को और कंप्लीट कर दो। तो ऐसी कंडीशन किस विकल्प में दर्शाई गई है? अगर आप डी विकल्प को देखेंगे तो डी विकल्प में लाइन आ रही है ये वाली, ये नहीं हो सकता, तो मात्र इसके अलावा ए विकल्प ही बिल्कुल इसके लिए प्रबल ऑप्शन बनता है। आगे बढ़ेंगे सवाल नंबर छः की तरफ दोस्त। सवाल नंबर छः में बताइए कि क्या आ सकता है पॉइंट, क्या पॉइंट आ सकता है। देखो मैं एक चीज़ आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा, ये यहाँ पे जो बीच में आयत दे रखा है इसमें भर दिया है, इसमें पहले वाले में खाली है, बस इतना ही अंतर है और कुछ अंतर नहीं है, ठीक है ना, इतना ही अंतर है। आप देखिए यहाँ पे वृत्त का प्रयोग किया गया है तो इस वाले में भरा हुआ है ना, इस वाले में खाली आएगा। अब इनमें से खाली वृत्त किस में दे रखा है बीच में, देखो ये भरा हुआ वृत्त है, इसमें ये, ये आयत हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, बचा हुआ डी विकल्प ही बचता है, इसके लिए यही बिल्कुल सेम होगा। मैंने बोला था समानता होगी और समानता के आधार पर ही आपको ये काम करना है। आगे बढ़िए सवाल नंबर सात की तरफ, करिए जरा प्रश्नवाचक में क्या हो सकता है दोस्त, क्या हो सकता है प्रश्नवाचक में जरा बताइए।
देखो एक चीज, जैसे यहाँ पे रेखा आई है ना, ऐसे ही ऊपर रेखा थी, तो इससे मिली हुई रेखा बीच में जाके मिल गई है कुछ इस टाइप से घूम के। आप कहेंगे सर हम भी घुमा के मिला देते हैं, तो मिला दो भाई। घुमा के जब आप लोग मिलाएंगे कुछ इस प्रकार से रेखा आएगी। ये आ गई यहाँ से। अब जो रेखा यहाँ पे मिली है इस पॉइंट से, इसी से जुड़ी हुई रेखा एक इस टाइप से गई है, तो आप कहेंगे सर इसी से जुड़ी हुई रेखा जाएगी जाएगी, देखो ये चलेगी इसी से रेखी हुई जुड़ी हुई रेखा और ऊपर जाके मिल जाएगी। ये वाला काम किस पॉइंट में हुआ है? आप कहेंगे सर ये विकल्प में हुआ है, तो यही विकल्प इसके लिए बिल्कुल राइट है। ध्यान से देखना, आकृति गलत नहीं होगी दोस्त। आगे बढ़िए सवाल नंबर आठ की तरफ। फटाफट से बताइए सवाल नंबर आठ में क्या आ सकता है। सवाल नंबर आठ में क्या आ सकता है? ढूंढिए दोस्त, ढूंढिए। देखो जिस प्रकार से ये रेखा पूरी है, जिस प्रकार से ये रेखा पूरी है, जिस प्रकार से ये रेखा पूरी है, तो ये रेखा भी दोस्त पूरी ही होगी, ये रेखा भी पूरी ही होगी, ठीक है ना। चलो कर दो जी, ये रेखा पूरी होगी इस टाइप से कर दिया आपने ये रेखा। उसके बाद में आप देखिए, उसके बाद में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पॉइंट किस में बने हुए हैं, और पांच पॉइंट वो भी इस टाइप से जिनका मुख इसकी तरफ हो, अंदर की तरफ। आप कहेंगे सर या तो मुख ये इसमें तो है नहीं, इसमें भी नहीं है, या तो ए विकल्प में है या फिर आपका डी विकल्प में है। अब कौन सा हो सकता है? अब इतना भी है भाई कि देखो इन दोनों के बीच अंतर भी छोड़ा गया है, इसके बीच भी अंतर है, यहाँ भी अंतर छोड़ना होगा। अब इसमें क्या है, इसमें अंतर छोड़ा ही नहीं गया, ये तो गलत हो गया। अंतर छोड़ने की बात आएगी तो डी विकल्प से ही अंतर दोस्त छोड़ा जा सकता है बस, ठीक है ना। तो आठ सवाल आप लोगों के कंप्लीट हो गए। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक बार सभी लोग प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर कर देना दोस्त। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर नौ की तरफ। देखो सवाल नंबर नौ पर आ जाओ, आ जाओ जरा। सवाल नंबर नौ की प्रश्न आकृति देखिए अब आप लोग, ये वाली कंडीशन है, यहाँ बताना है प्रश्नवाचक में क्या आएगा दोस्त। ये थोड़ा हार्ड है पर फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, आज सीख जाओगे आप। देखो सभी के पीछे दो रेखाएं हैं, सभी के पीछे दो रेखाएं हैं, जाहिर सी बात है इसके पीछे भी दो रेखाएं आनी है। देखो इसके पीछे दो रेखा है ना, दो रेखा, और ये वाली कंडीशन आनी है, ये बिंदु वाली कंडीशन, इसमें बिंदु वाली कंडीशन आ रही है, ठीक है। इसमें दो रेखा तो है, बिंदु वाली कंडीशन बहुत छोटी आ रही है, ये हो नहीं सकती। इसमें बिंदु वाली कंडीशन आ रही है, दो रेखा भी हैं, या तो ए हो सकता है या डी, ए या डी में से कोई सा एक हो सकता है सवाल नंबर नौ के लिए। अब हमको कौन सा चुनना है दोस्त, हम कैसे बताएं कि ए है या डी है?
ढूंढो जरा। देखो एक चीज याद रखना, एक चीज बस देखो, इसका इससे मिला हुआ है पॉइंट, ठीक है ना, इसका इससे पॉइंट मिला हुआ है, तो जाहिर सी बात है यहाँ जो बनेगा ना उसका पॉइंट उससे भी मिलेगा। ये वाला जो पॉइंट है बीच वाला, तो ए विकल्प में ही पॉइंट मिल रहा बस, बाद बाकी किसी में पॉइंट नहीं मिल रहा इसका, तो इसका आंसर ए विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। और दूसरी चीज़ पहचान ये भी है कि इसमें जो है ना देखो, इस वृत्त से पहले आधा हिस्सा भी है, इसमें वृत्त से पहले आधा हिस्सा है ही नहीं, तो डी विकल्प गलत हो जाएगा। आगे सवाल नंबर दस को करिए भाई पूरा। सवाल नंबर दस में क्या हो सकता है? सीख गए होंगे, केवल सिखाने की बात है। देखो जिस टाइप से ऊपर वाला घेरा बनाया हुआ है ये वाला, उसी टाइप से अंदर भी बन रहा होगा, उसी टाइप से ये वाला घेरा भी आप लोग बनाओगे। और जब ये वाला घेरा बनाने जाओगे आप लोग तो कुछ इस टाइप से आएगा चल के। अब इस टाइप से किसमें चला हुआ है ये, चुनिए किसमें चला हुआ है। एक तो ये चला हुआ है, ठीक है ना, एक तो ये चला हुआ है, और जिस प्रकार से यहाँ इसमें से घेरा रेखा निकली हुई है उसी टाइप से यहाँ से भी रेखा कुछ इस टाइप से निकल जाएगी, ये वाला पॉइंट इसमें मिल जाएगा कि देखो बिल्कुल सेम बन गई अब ये, तो सेम बनेगी डी विकल्प से। डी विकल्प आपका आंसर है तो ठीक है। आगे बढ़िए सवाल नंबर ग्यारह की तरफ दोस्त। सवाल नंबर ग्यारह में बताइए प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा। सिंपल है ये तो, इसका इससे मिलान कर दो, इसका इससे मिलान कर दो, जाहिर सी बात है, ठीक है ना। अब करना क्या है दोस्त, जैसे यहाँ आमने सामने रखी है, एक दूर है एक पास है, ये वाला पास ये वाला दूर, तो ये वाला पास ये वाला दूर है। आपको करना क्या है दोस्त, एक पास एक दूर, तो फिर कौन सा आ सकता है, कौन सा आ सकता है? देखो पहले आएगा पास वाला, पहले पास और फिर जाएगा दूर वाला, पास दूर पास दूर की कंडीशन बनेगी, और वो भी इस टाइप से बनेगी जिस टाइप से मैंने बनाया है। अब ये किस विकल्प में बना हुआ है जरा बताइए। देखो पास दूर ऑप्शन नंबर सी में बना हुआ है, है ना। ऑप्शन बी नहीं हो सकता क्योंकि इस, इस लाइन पे है वो, जबकि इस लाइन पे तो ऑलरेडी ये है, ये इस लाइन पे है, गलत है, ये केवल एकमात्र लाइन पे ये ही बना हुआ है। और ये दूर दूर पास पास रखा गया, ये नहीं हो सकता। दूसरी चीज़ इसे बीच में से काट भी दिया गया, ये नहीं हो सकता। सी ऑप्शन ही प्रबल है। ग्यारहवां सवाल देखो दोस्त, सॉरी बारहवां सवाल देखो, बारहवें सवाल में क्या हो सकता है बताइए। बस इस वाली शेप को उलट करके यहाँ लिख दिया है, इस वाली सेट शेप को आप लोग घुमा करके लिख दो, यानी ये जो है ब्लैक वाला ये इस हिस्से में आ जाएगा लास्ट वाले में। और एक ही ऑप्शन तो है जिसमें ये काम किया गया, ए ऑप्शन, बाद बाकी किसी ऑप्शन में किया ही नहीं गया, बस इसी से पकड़ लिया आपने, है ना, उल्टा करके। अब उल्टा करेंगे तो ये ब्लैक हिस्सा बाद में चला जाएगा, और ब्लैक हिस्सा एकमात्र ऑप्शन इसी में बाद में, बाद बाकी किसी में है ही नहीं।
चलो भाई सवाल नंबर तेरह पे आ जाओ। तेरहवें नंबर क्वेश्चन को देखो भला फटाफट से। तेरहवें नंबर क्वेश्चन में क्या हो सकता है, मिलाओ। आप कहेंगे सर पहले तो इस वाले पॉइंट को इस वाले से मिला दो। किसमें हुआ ये काम, किसमें हुआ ये काम? इस वाले पॉइंट को इससे मिलाया गया, बोलो भाई। फिर क्या करना है, इतना मिलाने के बाद एक त्रिभुज जिस, जिसका मुख हो इस तरफ, एक त्रिभुज दोस्त और बना दो, और इस त्रिभुज पर तीन तीन रेखाएँ खींची हुई हैं, तीन रेखा खींच के एक पीछे कुछ इस टाइप से वृत्त भी मिला दो और कुछ ये भी बना दो हिस्सा। तीन रेखा खींच दो इधर, तीन रेखा खींच दो इधर। अब आप देखेंगे सर ये काम किसमें हुआ है, देखो ये काम किसमें हुआ है, ये काम किसमें हुआ है। तेरहवां नंबर सवाल, बोलो बोलो दोस्त। अभी तो एक रेखा इधर भी खींचेगी, एक रेखा इधर भी खींचेगी, बिल्कुल खींच गई दोस्त। बोलो जी और किस किसमें ये काम हुआ? आप कहेंगे सर सभी में हुआ है, आप कहेंगे सर सभी में हुआ है। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखना है, दो रेखा बैकग्राउंड में भी है पीछे की तरफ, ये वाली भी देखो ऊपर ये रही बैकग्राउंड में दो रेखा, इसमें दो रेखा है नहीं, इसमें रेखा है तो ये वाला पॉइंट नहीं है, काटो ऑप्शन, इसमें अंदर वाला पॉइंट नहीं है, एकमात्र ऑप्शन बचा ऑप्शन सी। ऑप्शन काट के भी रिलेट करके भी करिएगा। सवाल नंबर चौदह देखो भाई, करिए पूर्ति किस प्रकार से कर सकते हैं। पहले इस वाले पॉइंट को इस वाले से मिला दो दोस्त, मिला दिया आपने। फिर क्या करना है, ये वाला पॉइंट आपको मिलाना है इस वाले से, इस टाइप से मिला दिया आपने। अब ये मिलता हुआ काम किसमें हो रहा है, ये वाला पॉइंट, ये वाला मिलान बिंदु था, ये मिला दिया हमने। एक ये वाला मिलान बिंदु और आएगा, ये वाला मिलान बिंदु भी आ गया, ठीक है। फिर किया क्या है, फिर ये वाला, ये वाला जो पॉइंट है, क्योंकि ये वाला यहाँ आ गया, ये वाला इधर आ गया, इसके साथ साथ में एक इधर साइड को गया है, एक इधर साइड को गया है, तो एक जो पॉइंट है हमारा वो ऊपर की तरफ भी जाएगा, ये टाइप भी बनेगी, देखो ये टाइप भी बन गई, और ये एकमात्र ऑप्शन डी में बन रहा है और किसी में बन ही नहीं रही है कंडीशन, ठीक है ना। ये वाली कंडीशन ही किसी और विकल्प न बन रही है, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता दोस्त। पंद्रह नंबर सवाल करते हैं जरा, पंद्रह नंबर में बताओ दोस्त कि कौन सा इसे पूरा करेगा।
देखो जैसे ऊपर बना हुआ ये घेरा है, ऐसे ही मैं यहाँ बनाऊंगा, ये वाला शेप चाहिएगा मुझे। आप कहेंगे सर ये वाला शेप तो सब में दिया गया है। दूसरी चीज़, जैसे यहाँ एक एक पट्टी खींची गई है, एक एक पट्टी, तो मैं भी इस प्रकार से एक पट्टी खींच दूंगा। आप कहेंगे सर ये वाली पट्टी भी खींचिए, ठीक है ना। इसमें दो पट्टी खींची है जबकि यहाँ पे एक पट्टी है, ये हो नहीं सकता। इसमें दो पट्टी खींची हुई है, ये नहीं हो सकता। ऑप्शंस अगर आपने काटने सीख लिए तो ये मान के चलना ये सवाल सीख लिया आपने, ठीक है ना। अब क्या करना है, अब मुझे ये हिस्सा मिलाना है। पहले ये हिस्सा मिला दिया मैंने, फिर मुझे क्या करना है, फिर मुझे ये हिस्सा मिलाना है, जैसे ये सामने वाला हिस्सा मिला हुआ है। फिर एक और पॉइंट मुझे यहाँ से कुछ इस टाइप से लेके जाना है, फिर एक और लाइन खींचनी है, वो लाइन मुझे इस टाइप से मिलानी है। आप कहेंगे सर किस में हुआ है ऐसा काम, तो देखो ऊपर वाला हिस्सा इसमें मिलाया गया तो सी ऑप्शन में ये काम हुआ, क्योंकि यहाँ ऊपर वाला हिस्सा मिलाया ही नहीं गया है। सी ऑप्शन प्रबल है इसके लिए। ध्यान से देखेंगे अपनी ही इन्हीं निगाहों से तो समझ में आएगा। सवाल नंबर सोलह में देखिए दोस्त क्या हो सकता है। शेयर मार देना अगर पसंद आ रही हो वीडियो तो। बस ये सॉल्व आपको जो करना है ना, पेन रख के करना है, पेन रख के, ठीक है। आप कहेंगे सर ऑनलाइन में कहाँ से पेन रख लेंगे, तो उस पर चला लेना पेन। सोलवा नंबर करो जरा पूर्ति। देखो सबसे पहले ये पूर्ति, फिर ये पूर्ति, फिर यहाँ स्टार और फिर यहाँ स्टार, ये कंडीशन बनेगी। फिर उसके बाद में यहाँ चार आएंगे, ये ये वाले कोने में चार। आप कहेंगे सर ये वाले कोने में चार यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, ये तो पहले ही ऑप्शन गलत हो गए, एक ही मात्र ऑप्शन तो जिसमें कोने में चार दे रखे हैं, है ना। बहुत फटाफट छोटी छोटी सी बातों से जान लोगे आप लोग। सवाल नंबर सत्रह देखो दोस्त, सत्रह नंबर क्या हो सकता है मे बी इसका आंसर। पहले आपको क्या काम करना है, पहले ये वाली लाइन इससे मिला देनी है, पूर्ति हो गई दोस्त इसकी। फिर ये वाली कंडीशन आपको टच करते हुए इससे मिला देनी है, टच करती हुई मिल गई। अब आप ये वाली कंडीशन ढूंढो जो मैंने इसमें की है कि भाई ये इस पॉइंट पे बन सकता है, मिला दिया मैंने। अभी एक पॉइंट ये और रह गया है, ये वाला इस इससे मिलेगा। ये ऑप्शन ढूंढ लो आप लोग जो मैंने मिलाया है, कौन से ऑप्शन में ये काम किया गया है। देखो एक रेखा ऊपर की तरफ जा रही है, एक इस टाइप से खींच के आ रही है, एक मैंने इस टाइप से खींची है, एक इस टाइप से खींची है। खींचा तो है बिल्कुल डी ऑप्शन मिला रहा है इसे बिल्कुल सेम, ठीक है ना। तो सत्रह नंबर में डी ऑप्शन ठीक है दोस्त। आगे आते हैं सवाल नंबर अठारह की तरफ।
देखो दोस्त सवाल नंबर अठारह करिए जरा पूर्ति इसकी। सवाल नंबर अठारह में बताइए कौन सा उत्तर हो सकता है। देखो पहले इस लाइन की पूर्ति आप कर देंगे, ये वाली लाइन की पूर्ति। आप कहेंगे सर सभी में बिंदु दे रखा है, सामने बिंदु बिंदु बिंदु, इसके सामने तो बिंदु है ही नहीं। बिना देखे आंसर अठारह कर दिया आपने, बिंदु तो है ही नहीं। बताइए कहाँ पे बिंदु दे रखा है, बोलो, कहीं नहीं है बिंदु, तो डी ऑप्शन है इसका राइट। उन्नीस नंबर सवाल देखो दोस्त, उन्नीस नंबर सवाल मिलाइए उन्नीस नंबर सवाल में कि क्या हो सकता है। एक आयत और उसके साइड में कुछ इस टाइप से बना हुआ निशान, आयत के साथ दो हैं और मुख किधर होगा, मुख देखिए ऊपर की तरफ नहीं हो सकता, ये वाला एक वाला नहीं हो सकता, इसका मुख इस तरफ है, ये नहीं आ सकता, क्योंकि सभी का मुख सेंटर की तरफ है, तो सेंटर की तरफ मुख करने के लिए डी ऑप्शन का प्रयोग करना पड़ेगा, तो डी ऑप्शन बिल्कुल इसका राइट है। आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, इससे आगे के सवाल बीस नंबर क्वेश्चन से आगे के सवाल मैं अगली वीडियो में कराऊंगा आपको। इतने ही बहुत हैं एक दिन की क्लास में। करिए पूर्ति, पहले ये वाला पूर्ति किया, फिर ये वाला लगाया, फिर ये वाला इससे, फिर ये वाला इससे जोड़ दिया, ठीक है ना। उसके बाद भी मामला थमा नहीं, उसके बाद भी नहीं थमा, इनमें से लाइन गई कुछ इस टाइप से चल के, इनमें से लाइन नीचे की तरफ आ गई, ये वाला पॉइंट बना लो किसमें बन रहा होगा, और इस बीच वाले पॉइंट को भर दिया आपने। जो जो मैंने भरा है वो आपको साफ दिख रहा होगा किस ऑप्शन में भरा है, किस ऑप्शन में भरा है मैंने, वो देख लो आप किस ऑप्शन में भरा है मैंने, ठीक है। सवाल नंबर बीस, बोलो जी किस ऑप्शन में भरा है मैंने। देखना इस वाले पॉइंट में ये आ रहा है, ये तो मैंने भरा ही नहीं है तो गलत है, ठीक है। ये भी नहीं भरा मैंने क्योंकि मैंने तो ये गोला इस टाइप से भरा है ना, तो गोला इस टाइप से इसी ऑप्शन में तो भरा हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में। वृत्त को मैंने जो कंप्लीट किया है वो इस छोर से कंप्लीट किया है, अब इस छोर से किसी में वृत्त कंप्लीट हुआ ही नहीं है ना, इसमें हुआ है, बस एक ही ऑप्शन हुआ है बी ऑप्शन में कंप्लीट। तो बीस सवाल थे। आज की वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। फिलहाल थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।